So guys, before starting the lesson हम इसका एक ओवरव्यू देख लेते हैं। टोटल चार टाइप के वेदास हैं, उसमें से एक है ऋग्वेद। इस ऋग्वेद में ह्यूमन सोसाइटी को चार वर्णास में डिवाइड किया गया था, जो कि थे ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य एंड शूद्र। सो हमें लेसन में इसी बारे में पढ़ना है कि इनको किस बेसिस पे डिवाइड किया गया था, ये क्या काम करते थे और इसकी शुरुआत कैसे और कब हुई। तो चलिए शुरू करते हैं। सो, वर्णास को एक सोशल हायरार्की में प्लेस किया गया था, यानी कि इनको एक अनुक्रम में लगाया गया था। फर्स्ट प्लेस पे रखा गया था ब्राह्मण को। इनको गॉड्स ऑन अर्थ भी बोला जाता था, यानी कि ये पृथ्वी पे भगवान के समान होते थे। क्यों? क्योंकि ये अपने कामों की वजह से ऐसा जाना जाते थे। क्या काम करते थे ब्राह्मण? ये लोगों को और उनके बच्चों को ज्ञान देते थे, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा ज्ञानी होते थे, इनके पास सारे वेदों का ज्ञान होता था, इसलिए इनको फर्स्ट प्लेस पे रखा गया था। सेकंड प्लेस पे रखा गया था क्षत्रियाज को। क्षत्रियाज क्या करते थे? कि लोगों की रक्षा करते थे। इवन जो क्षत्रिय वुमेन होती थी वो भी कोई भी परेशानी आने पे, कोई भी मुसीबत आने पे युद्ध में बढ़ चढ़ के हिस्सा लेती थी। थर्ड प्लेस पे रखा गया है वैश्या को। वैश्या का बेसिकली क्या काम होता था? कैटल रेयरिंग का, यानी कि पशुपालन का काम। इवन जो वैश्या की जो वुमेन होती थी वो भी कैटल रेयरिंग में हेल्प करती थी। फोर्थ प्लेस पे रखा गया है शूद्र को। शूद्र क्या करते थे? ये बाकी के तीन वर्णास को सर्व करते थे, ये इनके लिए नौकर का काम करते थे। शूद्रास क्या करते थे? ब्राह्मण्स के आश्रम में काम करवाते थे, क्षत्रियास के महलों में काम करवाते थे और वैश्यास को उनके फार्मिंग में हेल्प करते थे। इवन जो शूद्रास की जो वुमेन हुआ करती थी वो क्षत्रियास के महलों में जाके उनकी जो रानियाँ होती थी उनकी काफ़ी अच्छी दोस्त हुआ करती थी। इवन जो शादी के बाद जो रानियाँ अपने किंगडम जाती थी तो शूद्र वुमेन भी उनके साथ जाया करती थी। और अनटचेबल्स को इस पूरे varna system के बाहर रखा गया है। वेदों और पौराणिक शास्त्रों के हिसाब से अनटचेबल्स वो लोग होते थे जो बहुत ज़्यादा पाप करते थे, बुरे काम करते थे, बिल्कुल भी नैतिकता नहीं होती थी, उन लोगों को अनटचेबल्स माना जाता था। ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य को द्विजास बोला गया है, यानी कि ट्वाइस बॉर्न। काफ़ी क्वेश्चन भी आता है कि द्विजा कौन कौन से वर्णा को बोला गया है या फिर ट्वाइस बॉर्न कास्ट क्या होता है। सो ये इंपॉर्टेंट है। सो ट्वाइस बॉर्न क्या होते हैं? First born of their parents, यानी कि पहली बार जब वो अपने माता पिता के संतान के रूप में जन्म लेते हैं तब पहला जन्म माना जाता है। और second, when they wear sacred thread over their shoulders by their gurus. Sacred thread यानी कि जनेऊ, जब उनके गुरुओं द्वारा उनको जनेऊ पहनाया जाता है तब माना जाता है कि उनका दूसरा जन्म हुआ है। तो इसलिए इन तीनों वर्णास को ट्वाइस बॉर्न बोला गया है, दैट इज द्विजास।
इसीलिए शूद्र को स्लेव्स ऑफ द्विजास भी बोला गया है, यानी कि इन तीनों ट्वाइस बॉर्न्स को ये सर्व करते हैं और इनके नौकर का काम करते हैं। ऑल्सो शूद्र को बैकबोन ऑफ प्रॉस्पेरस इकोनॉमी बोला गया है, यानी कि शूद्र क्या करते हैं, इन तीनों के लिए काम करते हैं और इनकी इकोनॉमी को प्रॉस्पेरस बनाने में इनकी हेल्प करते हैं। सो, यहाँ पे मैंने आपको डायग्राम के थ्रू ये समझाने की कोशिश करी है कि चारों वर्णा के लोगों को उनके काम के बेसिस पे, यानी कि उनके ऑक्यूपेशन के बेसिस पे, उनकी क्या क्वालिटीज़ थी, उनके गुणों के बेसिस पे उनको अलग-अलग वर्णा में रखा गया था। तो सबसे पहले हम देखते हैं ब्राह्मण को क्या-क्या वर्क गिवन थे। इनका काम था प्रीस्ट का, स्कॉलर्स का, टीचर्स का, यानी कि ये मंदिरों में पूजा पाठ करते थे, यज्ञ करते थे। और स्कॉलर्स यानी कि बहुत ज़्यादा विद्वान होते थे ये लोग, इनके पास वेदों का सारा ज्ञान होता था। और ये टीचर्स का काम भी करते थे, यानी कि लोगों को नॉलेज इम्पार्ट करते थे। कैसे नॉलेज? वेदास की नॉलेज, स्पिरिचुअल नॉलेज। और ये चाहते थे कि जो आने वाली जनरेशन है उनको भी वेदास की नॉलेज मिले, सो इसलिए ये टीचर्स का काम करते थे। जो क्षत्रिय मैन एंड वुमेन होते थे वो रूलर्स होते थे, वॉरियर्स होते थे, एडमिनिस्ट्रेटर्स होते थे। बेसिकली ये सेना तैयार करते थे, युद्ध लड़ते थे और लोगों की रक्षा करते थे। जो वैश्यास होते थे वो एग्रीकल्चरिस्ट होते थे, यानी कि किसान होते थे, खेती करते थे। मर्चेंट्स यानी कि सौदागर होते थे। कमर्स वर्क यानी कि व्यापार करते थे, लोगों को पैसा देते थे और लोगों के लिए गिफ्ट्स लाते थे ये। सो बेसिकली यही काम होता था इनका। शूद्र जो होते थे ये लेबर्स होते थे और बाकी के तीनों वर्णास को ये सर्व करते थे। अभी हमने देखा था कि बाकी के तीनों वर्णास के लिए नौकर का काम करते थे। सो इन चारों वर्णास के कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस थे मैरिजेस को लेके। लाइक जो ब्राह्मण थे उनको अलाउ था कि वो क्षत्रिय वुमेन, वैश्य वुमेन से मैरिज कर सकते हैं। इन सम केसेस वो शूद्र वुमेन से मैरिज कर सकते थे अगर ब्राह्मण्स खुद एग्री करते हैं तब। जो क्षत्रियास थे उनको अलाउ था कि वो ब्राह्मण, वैश्य, शूद्र किसी भी वर्णा में मैरिज कर सकते थे। लेकिन जो वैश्य वुमेन्स थी उनको अलाउ था कि वो सिर्फ ब्राह्मण और क्षत्रिय मैन से ही मैरिज कर सकते हैं, शूद्र मैन से नहीं। ऐसा इसलिए क्योंकि वो मानते थे कि अगर वो शूद्र मैन से मैरिज करेंगे तो उनकी जो संतान होगी, उनकी जो ऑफस्प्रिंग होगी वो इम्प्योर हो जाएगी। जो शूद्र मैन थे उनको सिर्फ और सिर्फ शूद्र वुमेन से ही मैरिज करने के लिए अलाउ था, लेकिन जो शूद्र वुमेन थी वो इन चारों वर्णास में से किसी भी वर्णा में मैरिज कर सकती थी। सो हिंदू हिस्ट्री में ऐसे कई सारे एग्जाम्पल्स देखने को मिलते हैं जहाँ पे इंटर वर्णा मैरिजेस की गई थी। Inter varna marriages mentioned in Hindu historical and mythological text. Hindu इतिहास और पौराणिक पाठों में ऐसे कई सारे एग्जाम्पल्स देखने को मिलते हैं जिसमें इंटर वर्णा मैरिजेस हुई थी। जैसे कि रावण जो कि एक बहुत ही ज़्यादा ज्ञानी ब्राह्मण था, उसने राजकुमारी मंदोदरी जो कि एक क्षत्रिय थी उससे मैरिज करी थी। किंग ययाति जो कि एक क्षत्रिय राजा थे, उसने देवयानी जो कि ब्राह्मण थी उससे मैरिज करी थी।
सौभरी जो कि एक ब्राह्मण था, उसने मंदाकिनी की पचास बेटियों से मैरिज करी थी, जो कि क्षत्रिय थी। दुष्यंत जो कि एक क्षत्रिय राजा था, उसने शकुंतला से मैरिज करी थी, जिसको एक ब्राह्मण ने अडॉप्ट किया था। इसके अलावा कुछ एग्जाम्पल्स ऐसे भी देखने को मिले हैं जहाँ पे लोगों ने एक लोअर वर्णा के होते हुए एक हायर वर्णा अचीव कर लिया सिर्फ अपनी मेहनत से। जैसे क्षत्रिय Vishwamitra became Brahmin because of his penance. जो विश्वामित्र थे वो एक क्षत्रिय राजा थे, लेकिन उन्होंने खूब तपस्या करी और एक ब्राह्मण वर्णा अचीव कर लिया। सिमिलरली सेज वाल्मीकि जो कि राइटर है रामायण के, ये एक शूद्र हंटर फैमिली में पले बड़े थे, लेकिन इन्होंने एक ब्राह्मण वर्णा अचीव कर लिया था सिर्फ अपनी इंटेलिजेंस की वजह से। इनको वेदों का खूब ज्ञान हो गया था, जिससे इन्होंने ब्राह्मण वर्णा अचीव कर लिया था। हम देखते हैं कि varna system की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या-क्या हैं। It was based on occupation and individual qualities. ये लोगों के काम, उनके गुणों पे बेस्ड होता था कि वो क्या काम करते हैं, उनके गुण कैसे हैं। ये जो varna system होता है ये कास्ट सिस्टम से बिल्कुल अलग है, क्योंकि कास्ट सिस्टम में क्या होता है, जब हम बर्थ लेते हैं तभी हमारी कास्ट डिसाइड हो जाती है कि हम कौन सी कास्ट से बिलोंग करते हैं। वेयर एज varna system में क्या होता है, हमारे कामों से डिसाइड होता है कि हम कौन से वर्णा से बिलोंग करते हैं। By changing one's occupation one can change his varna. So कोई भी अपना ऑक्यूपेशन चेंज करके अपना वर्णा इजीली चेंज कर सकता था। It was a flexible system. Flexible कैसे? जो शूद्र थे वो कैटल रेयरिंग और फार्मिंग स्किल्स सीख के वैश्य बन सकते थे, और जो वैश्य थे वो फाइटिंग स्किल्स, युद्ध में लड़ना कैसे है वो सीख के वो क्षत्रिय बन सकते थे, और जो क्षत्रिय थे वो नॉलेज गेन करके ब्राह्मण्स बन सकते थे। इवन वैश्य सीधे ब्राह्मण्स बन सकते थे और इसका उल्टा भी पॉसिबल था। वेयर इज कास्ट सिस्टम बहुत ही ज़्यादा रिजिड होती है, इसको चेंज करना मुश्किल होता है। सो ये varna system आया कहाँ से, इसके लिए हम इसका ओरिजिन देखते हैं। वर्णा एक संस्कृत वर्ड था जो सबसे पहली बार ऋग्वेदा के पुरुषोत्तम वर्ष में मेंशन किया गया था। ये जो पुरुषोत्तम वर्ष था इसमें ह्यूमंस को फोर वर्णास में डिवाइड कर दिया गया था, जो कि था ब्राह्मण, राजन्य, वैश्य एंड शूद्र, जिसको आज हम क्षत्रिय के नाम से जानते हैं, वो पहले राजन्य के नाम से जाना जाता था। ऋग्वेद के बाद इसको पोस्ट वैदिक पीरियड यानी कि वैदिक काल के अंत में इसको धर्मशास्त्र, महाभारत और हमारे पुराणों में भी डिस्कस किया गया। Varna extensively discussed in Dharmashastra. So varna system को सबसे ज़्यादा डिस्कस किसमें किया गया था? धर्मशास्त्र में। हमने जो ऋग्वेद में चार varna system पढ़े थे उसमें थोड़े से चेंजेस करे गए थे यहाँ पे धर्मशास्त्र में, और राजन्य की जगह क्षत्रिय कर दिया गया था। ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य को ट्वाइस बॉर्न बोला गया था, यानी कि द्विजास, और इन तीनों वर्णास को अलाउ था कि ये वेदास की स्टडी कर सकते हैं, बल्कि शूद्र को इस कैटेगरी के बाहर रखा गया था।
अनटचेबल्स यानी कि आउटकास्ट उन लोगों को बोला गया था धर्मशास्त्र में जो बहुत ही ज़्यादा बर्बर होते थे, अनैतिक काम करते थे या फिर पाप करते थे, उन लोगों को अनटचेबल्स बोला गया था यहाँ पे। सो, धर्मशास्त्र के बाद महाभारत में भी varna system को डिस्कस किया गया। इसमें वर्णास को कलर और बिहेवियर के बेसिस पे डिवाइड किया गया। कलर जैसे कि ब्राह्मण्स वाइट होते हैं, क्षत्रिय रेड होते हैं, वैश्य येलो होते हैं और शूद्र्स को ब्लैक बोला गया। सो, इस पे एक प्रसिद्ध साधु ने क्वेश्चन किया कि सबका खून तो लाल होता है, फिर इनको कलर के बेसिस पे डिवाइड क्यों करना। सो, महाभारत में ही इसको फिर बिहेवियर के बेसिस पे डिवाइड किया गया और बोला गया कि ब्राह्मण्स का बिहेवियर कैसा होता है कि ये सत्यवादी होते हैं, ऑस्टेरिटी यानी कि बहुत तपस्या करते हैं, प्योर कंडक्ट यानी कि शुद्ध आचरण के होते हैं। और क्षत्रियास का बिहेवियर कैसा होता है, एंगर यानी कि गुस्से वाला, प्लेजर इनको आनंद बहुत पसंद होता है, बोल्डनेस यानी कि साहसी होते हैं क्षत्रिय। वैश्य को कैसा बोला गया, ये कैटल रियरिंग, इनको पशुपालन का काम, काम बहुत पसंद होता है। शूद्रास फॉन्ड ऑफ वायोलेंस, इनको हिंसा पसंद होती है, ये ग्रीड यानी कि लालची होते हैं और इम्प्योरिटी यानी कि अशुद्ध होते हैं। और महाभारत का ही पार्ट है भगवत गीता, जिसमें वर्णास को किस बेसिस पे रखा गया था, उनके गुणों के बेसिस पे, यानी कि उनका नेचर कैसा है। ऑल्सो इनकी ड्यूटीज़ और क्वालिटीज़ को भी डिस्क्राइब किया गया था भगवत गीता में। सो ब्राह्मण्स में कौन कौन से गुण होते हैं, control of mind and senses, ये अपने माइंड और सेंसेस पे भी कंट्रोल करना जानते हैं, तपस्या करते थे बहुत ज़्यादा, ये प्योरिटी शुद्ध होते थे, नॉलेज बहुत ज़्यादा ज्ञानी होते थे, वेदों का ज्ञान होता था, फॉरबियरेंस यानी कि सहनशीलता होती थी इनमें। क्षत्रियास की क्या क्या क्वालिटीज़ थी, boldness, not flying from battle, युद्ध से भागते नहीं थे ये, फोर्टिट्यूड यानी कि बहुत ज़्यादा धैर्य होता था इनमें, और प्रॉज यानी कि बहुत ज़्यादा स्किलफुल होते थे, कौशल होते थे। वैश्यास की क्या क्या क्वालिटीज़ थी, एग्रीकल्चर, कैटल रेयरिंग, ट्रेड, व्यापार करते थे ये, पशुपालन, खेती बाड़ी का काम करते थे। और शूद्र ये सर्विस करते थे यानी कि बाकी वर्णास के लिए ये सर्वेंट का काम करते थे। सो, हमने देखा इसका ओरिजिन कैसे हुआ, पहले ये ऋग्वेद में, फिर धर्मशास्त्र में, फिर महाभारत में और फिर भगवत गीता में इसको डिस्कस किया गया। Next topic is demerits of varna system. So हमने varna system के बहुत सारे मेरिट्स देखे, जैसे कि लोगों को यूनाइट करके रखता था और लोग एक ही काम करते थे और उसी काम में परफेक्ट हो जाते थे, बट इसके डीमेरिट्स भी बहुत सारे हैं। It did not allow an individual to explore his potential. So कोई भी इंसान इस बारे में जान ही नहीं पाता था कि उसके अंदर कितना पोटेंशियल है, किसी काम को करने की कितनी क्षमता है, क्योंकि varna system में हर वर्णास को अपनी अपनी ड्यूटीज़ दी गई थी और वो उन्हीं ड्यूटीज़ को अच्छे से करते थे। सो वे कभी जान ही नहीं पाते थे कि उनके अंदर कितना और पोटेंशियल है। For example, Shudra was not allowed to do any other profession except the profession designed for them. So specially Shudras को अलाउ ही नहीं था कि वो कोई और काम कर सके, उनको बस वही काम करने के लिए बोला जाता था जिसके लिए वो बने हैं।
It created class conflicts और बहुत ही जल्द क्लास कॉन्फ्लिक्ट्स अराइज हो गए varna system में। लाइक like जो ब्राह्मण्स थे वो अपने आप को सुपीरियर मानने लगे अपनी नॉलेज की वजह से, और जो शूद्र थे उनको इन्फीरियर बोला जाने लगा। So high class low class वाली फीलिंग आ गई। Example, Shudras were treated badly, not allowed to take water from common well, they also could not enter a temple. So Shudras को बहुत ही ज़्यादा बुरी तरह ट्रीट करने लगे बाकी वर्णास के लोग, और उनको इवन कॉमन वेल से भी पानी नहीं भरने दिया जाता था, और उनको एक टेम्पल में भी एंटर नहीं करने दिया जाता था जहाँ पे बाकी वर्णास अलाउ थे। It give rise to social tension. So class conflict थे जिसकी वजह से सोशल टेंशन होना ही था। लोगों में क्या हुआ, लड़ाइयाँ होना शुरू हो गई और स्लोली स्लोली जो varna system था ये अपनी वैल्यू को लूज करने लगा। Gradual withdrawal from ancient varna duties. So धीरे धीरे varna duties से लोग पीछे हटने लगे, अपनी ड्यूटीज़ को सीरियसली नहीं लेते थे। People begin to reflect and disobey their primary duties. जो उनकी प्राइमरी ड्यूटीज़ थी varna system में वो उससे डिसोबे करने लगे, उसका पालन नहीं करते थे। Brahman started to feel the authoritarian nature of their occupation and status. So Brahmans को फर्स्ट प्लेस दिया गया था उनके काम की वजह से, सो अब वो खुद को पावरफुल समझने लगे थे। Kings rejected their Brahmin guru advice and became self regulating. So क्या हुआ, जो क्षत्रिय किंग हुआ करते थे उन्होंने अपने ब्राह्मण गुरु से एडवाइस लेना बंद कर दिया, जिससे कि क्या हुआ, वो गलत गलत डिसीजंस लेने लगे और किंगडम उनके हाथ से निकल गया। इवन जो वैश्य एंड शूद्र थे उन्होंने भी उन पे भरोसा करना बंद कर दिया। Vaishyas started to see themselves as powerful in their ownership of land. So Vaishyas के पास बहुत ज़्यादा ज़मीन होती थी खेती बाड़ी के लिए, किसान का काम करते थे ये। सो ये खुद को बहुत ज़्यादा पावरफुल मानने लगे अपनी लैंड की वजह से।
Shudra were oppressed by Vaishya and Kshatriyas at will. So क्या हुआ, जो वैश्यास और क्षत्रिय थे ये शूद्र का उत्पीड़न करने लगे। Shudra opt for stealing, lying and spreading misinformation because they were oppressed. So क्या हुआ, शूद्र ने चोरी करना, झूठ बोलना और मिस इन्फॉर्मेशन यानी कि अफवाहें फैलाना शुरू कर दिया अपने राजाओं के बारे में। क्यों? क्योंकि उनका बहुत ज़्यादा उत्पीड़न किया जा रहा था। Mixing of caste was also considered a part of declining interest in varna system. So क्या हुआ, varna system बहुत सारे सब वर्णास में डिवाइड होने लगा और कास्ट varna system से मिक्स हो गया। सो, कहीं ना कहीं कास्ट का varna system से मिक्स होना एक रीज़न माना जाता है varna system के डिक्लाइन होने का। So guys, this was about varna system. I hope आपको समझ में आया होगा। और अगर एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन आता है इससे रिलेटेड तो आप ये हायरार्की डायग्राम ज़रूर बनाइएगा। इससे क्या होता है, देखने में थोड़ा अट्रैक्टिव भी लगता है टीचर को और स्पेस भी कवर कर लेता है। So this was all about varna system. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।